sarvatobhadra chakra आया कहाँ से? sarvatobhadra chakra जब माता पार्वती और महादेव बैठ के चौसर खेलते थे, तो जब चौसर बिछती थी तो जो उसका नक्शा होता था उस बेसिस पे भोले शंकर ने एक दिन इसका निर्माण किया था sarvatobhadra chakra का। और ये हमारे शिव पुराण में हमें आ, इसका तथ्य मिलता है कि उन्होंने शिव माता पार्वती से ये कहा था कि कलयुग में जब इंसान अपने कर्मों से दुखी होगा और अपनी दशाओं से परेशान रहेगा, उस वक्त उसका हल करने के लिए sarvatobhadra chakra उसके लिए लाभदायक रहेगा। sarvatobhadra chakra जो है वो एक सिंपल सी एस्ट्रोलॉजी है, उसके अंदर आपको कोई अनुमान लगाना नहीं होता। यानी जैसे वैदिक में और केपी में हम लोग थोड़ा सा अपना लॉजिक यूज करते हैं या अपना अनुमान यूज करते हैं, sarvatobhadra chakra में हमें कोई अनुमान नहीं लगाना है। जैसे एक गेम खेली जाती है और गेम के कुछ रूल्स पहले से लेड होते हैं कि भाई अगर सूर्य आपका इस नक्षत्र में रहेगा, आपके सामने वाले का नक्षत्र, राइट साइड का नक्षत्र, लेफ्ट साइड का नक्षत्र, उस पे क्या असर आएगा, सूर्य लत्ता कहाँ मारेगा, तो ये सारी चीजें जो हैं, ये सारी चीजें पहले से ही रूल्स जो है वो लेड रहते हैं। उसमें हमें सिर्फ उसके प्रिंसिपल्स को लेके चलना होता है। तो जिस तरीके से हम गेम खेलते हैं, मोनोपोली बच्चे खेलते हैं या लूडो आप लोग खेलते हो या जो भी कोई गेम खेली जाती है, बेसिकली ये SBC जो है वो बोर्ड गेम की तरह ही हम हमारी जिंदगी में काम करता है। लेकिन ये ऐसा एस्ट्रोलॉजी है जिसमें <clears throat> आप लोग अपना दिमाग यूज नहीं करते, जो सामने बोर्ड पे आपको दिख रहा है और जो हमें बताया गया है शास्त्रों में कि अगर सूर्य इतने पद पर रहेगा, इस नक्षत्र के इतने पद पर रहेगा, तो क्या इंसान को कैसा सुख या दुख की अनुभूति होगी, वो सारी चीजें हमें SBC बताता है। SBC आपका खाली कुंडली देखने के लिए नहीं, <clears throat> हमारे शेयर मार्केट में भी इस्तेमाल होता है, निफ्टी में इस्तेमाल होता है। और दूसरा इसमें हम ये भी देख सकते हैं कि कमोडिटीज जैसे सोना हो गया, चांदी हो गई, क्रूड ऑयल हो गया, पेट्रोल हो गया, आपका अनाज हो गया, ये इस मार्केट कैसी रहेगी इनकी आने वाले महीने में, ये मार्केट कौन सी मार्केट उठने वाली है और कौन सी नीचे जाने वाली है। <clears throat> इसमें आपको ये भी पता चलता है कि मल्टीनेशनल कंपनीज या देसी जो अप, अपने देश की जो कंपनीज हैं वो कैसे आपको अ, अ, बढ़ेंगी या घटेंगी। शेयर मार्केट के लिए ये एक ऐसा टूल है जो काफी लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जिनको SBC आता है, एज अ एस्ट्रोलॉजर मैं यही कहूँगी कि हमें इसको, अगर कोई इंसान इसको सीखता है वो अपने पर्सनल लेवल पे यूज कर सकता है, बिकॉज हम इसको एक तरीके की गैम्बलिंग मानते हैं। और गैम्बलिंग जो है वो अगर एस्ट्रोलॉजी को गैम्बलिंग के लिए या इसको अम, जैसे कि अ, पैसे लेके आप किसी को इंफॉर्मेशन दे रहे हैं मार्केट के बारे में, वो आप करोगे तो हो सकता है उसमें थोड़ी सी आपसे भूल चूक हो जाए, लेकिन अगर आप अपने पर्सनल लेवल पे यूज करते हो और अपने लिए इस्तेमाल करता है इंसान, तो उसका कोई पाप या दोष हमें नहीं लगता है। ऐसे ही अ, जैसे आपने अब मा, मान लो कि हमने SBC को एक कुंडली देखने के लिए इस्तेमाल किया या शेयर मार्केट या कमोडिटीज, ऐसे ही जो एक चौथी चीज ये टूल बहुत हेल्पफुल रहता है, ये टूल हेल्पफुल हमें रहता है, सबसे अच्छा जो ये काम करता है ये करता है कुंडली मिलान में। लड़का लड़की की जब हमें कुंडली मिलानी होती है तो SBC से बेहतर कोई चीज हमारे को नहीं दिखती, क्योंकि इस, इसके अंदर, जैसे आपको याद होगा हिंदू धर्म में हम 108 पदों की माला पे मंत्र जाप करते हैं। ये जो 108 पद हैं ये हमारी जिंदगी के जिस नक्षत्र में हम पैदा होते हैं वहाँ से लेके हमारे 27वें नक्षत्र तक 108 पद का म- हमें मिलता है, म- जिसको आप कह लो कि मन के हमें मिलते हैं। अब उसमें जो 108 पद हमें मिलते हैं वो हर पद जो है वो किसी ना किसी नक्षत्र का रहेगा। जैसे ही आ, आप देखोगे कि इंसान का बुरा वक्त या उसकी आ, मृत्यु आ, कब होगी, कैसे होगी, उसको कब कब दुख आएगा, ये सारी चीजें जो 108 आ, पद की हमें आ, आ, बता सकते हैं कि भाई आपको इस समय से इस समय तक आप बीमार रह सकते हो, किस चीज की बीमारी होगी, <clears throat> वो सारी चीजें SBC आपको क्लैरिटी देता है। SBC को सीखना बहुत आसान है। SBC कौन-कौन सीख सकता है? SBC सब लोग सीख सकते हैं। इसके लिए कोई भी वैदिक नॉलेज आपको जरूरत नहीं है। क्यों? उसका रीजन मैं आपको बताती हूँ। क्योंकि हमें इंसान जब हमारे पास आता है और जब हम SBC पे उसको बिठा उसका देखते हैं तो उसके लिए हमें चाहिए होता है उसका डेट ऑफ बर्थ।
डेट ऑफ बर्थ जब हमने लिया उसका, तो हमें ये पता चल जाता है कि उस दिन पंचांग में नक्षत्र कौन सा था चंद्रमा का और सूर्य का नक्षत्र कौन सा था। बस उस नक्षत्र के बेसिस पे उस दिन जहां जहां प्लैनेट जिस जिस नक्षत्र में गोचर कर रहा था, वो ही सिर्फ आपको इंफॉर्मेशन लगती है। <clears throat> इसके अंदर हम कुंडली के बारह घरों को नहीं लेते, हम सिर्फ ये देखते हैं कि भाई कौन सा प्लैनेट किसके सामने आ गया, कौन से नक्षत्र इस इंसान के एक्टिवेटेड हैं, कौन से नक्षत्र जो हैं इसके लिए फायदेमंद होंगे, कौन से नक्षत्र इसके लिए नुकसानदायक हैं। जब जब चंद्रमा इसका इस इस नक्षत्र में गोचर करेगा, यानी जब गोचर होगा चंद्रमा का इसके विपत नक्षत्र में या इसके <clears throat> व- वध नक्षत्र में, तो वध जब नक्षत्र में या विपत नक्षत्र में, तो इसको क्या असर आएंगे, तो उस हिसाब से हम इंसान की चार्ट को रीड करते हैं। It's a very simple simple theory जो हमें महादेव जी ने।